दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel manasclasses में। दोस्तों, आज हम सब देखने वाले हैं static GK based current affairs. दोस्तों, जो भी इस चैनल पे नए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष रोजर बिन्नी हैं। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कोलालम जिला केरल में है। वर्ल्ड बैंक के वर्तमान अध्यक्ष अजय बंगा हैं। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी जापान ने की। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत का स्थान 126वां है। पंद्रहवां हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में हुआ, जिसके विजेता जर्मनी थे तथा उप विजेता बेल्जियम था। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन भारत में हुआ। पुलित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 डेविड चिपरफील्ड को मिला। ट्विटर के वर्तमान सीईओ लिंडा याकारिनो हैं। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2023 24 अप्रैल को मनाया गया। जल बजट बनाने वाला भारत का पहला राज्य केरल है। पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह हैं। व्यास सम्मान ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया पागलखाना के लिए। बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन बाली इंडोनेशिया में हुआ। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष जे टी अरुण मिश्रा हैं। पंद्रहवां ब्रिक्स सम्मेलन 2023 साउथ अफ्रीका में आयोजित हुआ तथा सोलहवां ब्राज़ील में होगा। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक राजस्थान में पारित हुआ। संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब कर्नाटक ने जीता। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत एक सौ इकसठवें स्थान पे था। टाटा आईपीएल 2023 के विजेता चेन्नई सुपर किंग है। सेबी के वर्तमान अध्यक्ष माधवपुरी बुच हैं। सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी। एक्ट उन्नीस सौ बानवे में आया था। भारत के वर्तमान सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं। इसरो की स्थापना 15 अगस्त 1969 में की गई थी। टाटा आईपीएल 2023 में ऑरेंज कैप शुभमन गिल को दिया गया। नीति आयोग के वर्तमान सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम हैं। राजपथ का नया नाम कर्तव्य पथ रखा गया है।
26 जनवरी 2023 को चीफ गेस्ट के रूप में मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह सीसी को बुलाया गया था। एबल पुरस्कार 2023 लुइस कैफरली को दिया गया। मिथिला मखाना बिहार का मखाना है जिसे जीआई टैग दिया गया। मुगल गार्डन का नया नाम अमृत उद्यान रखा गया। भारत के दूसरे सीडीएस अनिल चौहान हैं। भारत के पचासवें सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ हैं। पंचानबेवां ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट फिल्म का award everything everywhere all at को दिया गया। हर घर जल प्रमाणित पहला राज्य गोवा है तथा रेबीज मुक्त पहला राज्य गोवा ही है। मार्कोनी पुरस्कार 2023 हरि बालकृष्णन को दिया गया। फेमिना मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब नंदनी गुप्ता ने जीता, जो कि कोटा शहर की रहने वाली हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविक ने जीता। एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक गोवा भारत में आयोजित हुई। यूनेस्को के वर्तमान अध्यक्ष आंद्रे एंजोल हैं। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। भारत के बयासीवें ग्रैंड मास्टर बुपुल्ला प्रवीत हैं। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में सर्वाधिक गोल करने में सुनील छेत्री का स्थान चौथा है तथा पहले स्थान पर रोनाल्डो हैं। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में गोल्डन बूट का अवार्ड एम्बापे को दिया गया, जो कि फ्रांस के हैं।
टोक्यो ओलंपिक में भारत का पदक तालिका में स्थान अड़तालीसवां है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड में है। अखिल भारतीय सेवा का उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ बारह में है। खैबर मिसाइल का सफल परीक्षण ईरान ने किया। भारत की पहली पांड टैक्सी नोएडा यूपी में प्रारंभ हुई। ICC T twenty under nineteen world cup का आयोजन साउथ अफ्रीका में हुआ। डब्ल्यूपीएल 2023 की विजेता टीम है Mumbai. ICC man test player of the year Ben Stokes को चुना गया, जो कि इंग्लैंड के प्लेयर हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का स्थान एक सौ इकसठवां है। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां है।
स्वच्छता सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 इंदौर बड़े शहरों के रूप में तथा पंचमढ़ी महाराष्ट्र को छोटे शहरों के रूप में दिया गया। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत का स्थान तेरहवां है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत का स्थान बयालीसवां है। प्रहरी ऐप बीएसएफ द्वारा लॉन्च किया गया। अमर सरकार पोर्टल त्रिपुरा सरकार द्वारा लॉन्च किया गया। जलदूत ऐप ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया। स्केल ऐप चमड़ा उद्योग के लिए लॉन्च किया गया। किसान ऐप आईआईटी रुड़की ने लॉन्च किया। निदान पोर्टल मादक पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए लॉन्च किया गया। ई कुंभ ऐप स्थानीय भाषा में जानकारी उपलब्ध कराने के लिए लॉन्च किया गया। रज महोत्सव उड़ीसा में मनाया गया। खजुराहो महोत्सव मध्य प्रदेश में मनाया गया। लोसांग महोत्सव सिक्किम में मनाया गया। लोसर महोत्सव लद्दाख में मनाया गया। लेवेंडर महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया गया। त्रिशूलपुरम उत्सव केरल में मनाया गया। सिरुई लिली महोत्सव मणिपुर में मनाया गया। दोस्तों, जो भी इस चैनल पे नए हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे तथा वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। धन्यवाद।